कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। और आज की इफ्तार के लिए स्पेशल रेसिपी जो है वो है sabudana vada. Tips and trick के साथ हम इसे बनाएंगे जिससे आप इफ्तार में परफेक्ट sabudana vada बना पाए और आपके भी ऐसे ही परफेक्ट साबूदाना ये वड़ा बनकर रेडी हो गए। उसके साथ साथ नारियल की चटनी जो साबूदाना के साथ सर्व की जाती है उसे भी हम बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने एक कप लिया है साबूदाना, तो ये मेजरिंग कप से मैं आपको बता रही हूँ। अब हमें साबूदाने को तीन से चार बार अच्छे से हाथों से रगड़ रगड़ कर वॉश कर लेना है। तो ये देखिए तीन से चार बार मैंने इसे वॉश कर लिया। अब बॉल में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। उसके बाद एक कप से हमने जैसे साबूदाना लिया तो एक कप ही हमें इसमें पानी डालना है भिगाने के लिए। तो अब हम इसे बस ढककर रख देंगे ताकि साबूदाना अच्छे से भीग जाए और कम से कम हमें इसे पाँच घंटे तक भिगोना है। उसके बाद हमने यहाँ पर ले लिया है सिंग। तो ये मूंगफली जो हमने ले ली है, कच्ची मूंगफली, इसे हमने भून लेना है। तो चलिए हम इसे रोस्ट करते हैं। हम इसे चटनी में भी इस्तेमाल करेंगे और sabudana vada में भी इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से हमने इसे रोस्ट कर लिया है। तो ये हमारी मूंगफली रेडी हो गई है। तो अब हम इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं और ठंडा करने के बाद हम इसका छिलका निकालेंगे। तो चलिए चलिए पहले चटनी बना लेते हैं। तो हमने यहाँ पर ले लिया था दो टुकड़ा गीला नारियल का। तो ये गीला नारियल का छोटा छोटा मैंने टुकड़ा कर दिया था, वो डाल दिया। तीन हरी मिर्च, कढ़ी पत्ता ज़रूर डालें, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। चार से पाँच कढ़ी पत्ता, वन फोर टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, इमली के दो से तीन पीसेस हमें इसमें डाल देना है, नमक डालेंगे हम इसमें। उसके साथ साथ इसमें हम डालेंगे दो टेबलस्पून मूंगफली। तो भर भर के हम डालेंगे इसमें दो टेबलस्पून मूंगफली। इससे आपकी नारियल की चटनी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और आपकी नारियल चटनी थिक भी बनकर रेडी होगी। देखिए इस तरह से। तो बस इसे पानी डालकर आपको ऐसे पीस लेना है और ज़्यादा पानी भी नहीं डालना है। अब हमें इसमें तड़का भी लगाना है क्योंकि ये नारियल की चटनी में जब तड़का लगेगा ना इसका टेस्ट हो जाएगा डबल और sabudana vada के साथ ये नारियल की चटनी बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने इसे एक बोल में निकाल लिया। अब हमें इसमें लगाना है तड़का। तो तड़का पैन गरम कर लेंगे और उसमें हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून तेल और उसमें हमें डाल देना है हाफ टी स्पून राई। राई को हम तड़कने देंगे। उसके बाद हमें गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। दो सूखी लाल मिर्चें हमें इसमें डाल देनी है और उसके साथ साथ डालेंगे हम कढ़ी पत्ता सात से आठ और बस ये तड़क जाएगा। इसे ठंडा होने के बाद हमें नारियल की चटनी में डालना है, गरम गरम हम नहीं डालेंगे। और ये देखिए ज़बरदस्ती sabudana vada के साथ सर्व की जाने वाली नारियल की चटनी जो है वो बनकर रेडी हो गई। ये चटनी आप इडली, मेंदू वड़ा, डोसा के साथ भी सर्व कर सकते हैं। उसके साथ भी ये चटनी जो है वो सर्व की जाती है, जो बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। बिल्कुल साउथ इंडियन स्टाइल ये चटनी बनकर रेडी होगी। अब चटनी तो हमने बना ली, तो चलिए अब हम sabudana vada बनाने के लिए आलू को छील लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर छः आलू बॉईल कर लिए हैं, तो चलिए हम इसे साफ कर लेते हैं।
तो उसका हमें छिलका निकाल देना है। तो एक आलू मैंने पहले से अलग छील के रखा हुआ था और बाकी के भी ये पांच आलू को हम छील लेंगे। मीडियम साइज़ के हमने आलू लिए थे। उसके साथ साथ देखिए मैंने मूंगफली को भी यहाँ पर छिलका निकाल दिया है और मूंगफली को अब हमें दरदरा सा पीस लेना है। हल्का हल्का हमें मोटा ही रखना है, एकदम जो ग्राइंड नहीं करना, पाउडर आप नहीं बनाइएगा। देखिए इस तरह से दरदरा हम इसे पीस लेंगे। साबूदाने को देखिए पाँच घंटे तक मैंने भिगोया था और देख सकते हैं आप कितने अच्छे से ये भीग चुके हैं, बिल्कुल भी पानी नहीं है नीचे। तो इस तरह से देखिए साबूदाना भिगाया जाता है। जब आपको sabudana vada बनाना हो ना, बिल्कुल ऐसे ही भिगाना। एक कप साबूदाना में एक कप पानी डालकर भिगाना, अच्छे से वॉश करके, तो एकदम परफेक्ट आपके भी भीग कर साबूदाना रेडी होंगे। अब हमने इसमें डाल देना है छः मीडियम साइज के आलू और इसे अच्छे से मैश कर देना है। तो चलिए आलू को हम पहले मैश कर देते हैं। अब sabudana vada का टेस्ट बढ़ाने के लिए तो सबसे पहले इसमें जाएगा नमक स्वाद के अनुसार, उसके साथ साथ इसमें जाएगी शक्कर। शक्कर ज़रूर ऐड करना हाफ टी स्पून, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आपके sabudana vada में आएगा। हाफ टी स्पून जाएगा ज़ीरा और उसके साथ साथ इसमें जाएगा मूंगफली जो हमने दरदरी पीस ली थी वो, तीन हरी मिर्ची हमने काट ली है बारीक टुकड़ों में कटी हुई। उसके साथ साथ जाएगा इसमें कढ़ी पत्ता। तो यहाँ पर दो से तीन कढ़ी पत्ता को बारीक टुकड़ों में मैंने काट कर डाल दिया है और कटा हुआ हरा धनिया इसमें हम ऐड कर लेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हमने हाथों से अच्छी तरीके से साबूदाने के साथ मिला देना है। एकदम दबा दबा कर नहीं मिलाइएगा, हल्के हाथों से थोड़ा सा मिलाइएगा। ये देखिए एकदम परफेक्ट साबूदाने वड़े बनेंगे जब ये पूरा चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएगी। ये देखिए तो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर अच्छी तरह से मिक्स कर दी है। तो चलिए अब इसके sabudana vada हम रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप पूछ रहे होंगे कि मूंगफली हमने कितनी डाली है, तो वो हमने ऐड की है इसमें वन फोर्थ कप मूंगफली क्रश की हुई, ठीक है। अब हमें इसके sabudana vada तैयार करने हैं। तो चलिए हाथों से टाइट प्रेस करते हुए पहले हम इस तरह से बॉल जैसा बनाएंगे। टाइट प्रेस करते हुए आपको बॉल जैसा बनाना है ताकि अंदर एयर ना रहे और फिर हाथों पर रखे इसे इस तरह से फ्लैट कर देना है। ना एकदम मोटे रखेंगे और ना ही एकदम पतले रखेंगे, मीडियम शेप हमें इसका देना है। ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसे ये बनकर रेडी होते हैं इस तरह से, और बिल्कुल भी फ्राई करते वक्त ये फटते नहीं हैं। अब इसे हम एक प्लेट में रखते जाएंगे और बाकी के भी सारे sabudana vada को चलिए हम इसी तरीके से बना लेते हैं। तो देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं ये। तो चलिए सारे sabudana vada हमने रेडी कर लिए हैं। अब तेल गरम हो चुका है। जब तेल गरम हो जाएगा तब हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखना है और फिर sabudana vada को फ्राई करना है। तो पहले आप इसे ज़्यादा चम्मच लगाइएगा नहीं, पहले थोड़ी देर आप इसे फ्राई होने दीजिएगा लगभग एक मिनट के लिए। उसके बाद हल्का हल्का जब सुनहरा कलर आपको दिखने लगेगा तब आप इसे पलटिएगा। तो चलिए होने देते हैं हम इसे थोड़ी देर, फिर हम इसे पलटेंगे।
और ये बात ध्यान रखिएगा कि तेल अच्छा सा आप गरम पहले से करके रखिएगा। तो चलिए इसे अब हम पलटते हैं। देखिए आसानी से पलट गया, ना फटेगा ना टूटेगा और आपका एकदम परफेक्ट sabudana vada बनकर जो है वो तैयार होगा। तो हल्का सुनहरा कलर आने देंगे हम और दोनों तरफ से अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक अलट पलट करते हुए इस तरह से हम sabudana vada को फ्राई करेंगे। ये देखिए एकदम ज़बरदस्त से sabudana vada ये फ्राई होकर रेडी हो गए और खाने में भी ये बहुत टेस्टी बनते हैं। अब इस पर जैसे हमें कलर चाहिए था वैसा आ गया है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए एकदम परफेक्ट sabudana vada बनकर ये रेडी हुए हैं। वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पर साबूदाना बाकी के वड़े भी हम इसी तरीके से चलिए फ्राई कर लेते हैं और इसे एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेते हैं। देखिए एकदम परफेक्ट से sabudana vada बनकर ये रेडी हुए हैं। अब नारियल की चटनी हमने एक बोल में निकाल ली है। उसके साथ साथ अब ये गर्मा गर्म sabudana vada को हम सर्व कर रहे हैं। तो सारे sabudana vada हमारे फ्राई हो चुके हैं और ये जाएंगे अब प्लेट में। आपको मैं तोड़ कर भी दिखाऊंगी। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट से, मज़ेदार से, सही से फ्राई हुए, अंदर से पके हुए डिलीशियस sabudana vada की ये रेसिपी। तो इफ्तार में अगर आप भी sabudana vada बनाना चाहते हैं तो एक बार मेरे तरीके से बनाइएगा और उसके साथ साथ ये चटनी जो है वो ज़रूर बनाना, बहुत टेस्टी लगती है sabudana vada के साथ। तो आज की हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। तो सारे sabudana vada हो चुके हैं फ्राई। ये देखिए एकदम परफेक्ट सुनहरे कलर के और खाने में बहुत ही लजीज। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसी ही नई नई रेसिपीज़ के लिए।